अच्छा डॉक्टर रमनीक महाजन, हम आपके पास आते हैं। आप बताइए कि जोड़ों के दर्द में टोटल नी रिप्लेसमेंट कब कराना चाहिए? मतलब अगर आपके जोड़ों में दर्द है, बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है, तो ऐसे में कब डिसाइड किया जाता है, कब डिसाइड करते हैं कि जोड़ों के दर्द का या घुटनों के दर्द का ऑपरेशन ही अब सही इलाज है?
देखिए, टोटल नी रिप्लेसमेंट हम सबको तब राय देते हैं जब मैं इसको ब्रेक करता हूँ थ्री पॉइंट्स में। हर पेशेंट को याद होना चाहिए। पॉइंट नंबर वन वो है पेन। अगर आपको पेन है तो हम आपका सर्जरी के लिए हाँ बोलेंगे। नंबर टू, पेन हो या इंस्टेबिलिटी। इंस्टेबिलिटी का मतलब है कि जब आप चल रहे हैं, आप जा रहे हैं, आप लड़खड़ाते हैं, सीढ़ी चढ़ने उतरने में आपको लगता है आप गिर जाएंगे। फ्लैट सरफेसेस में आप ठीक हैं, पर जहां रफ, थोड़ी सी सरफेस रफ है, उबड़ खाबड़ है, आप अपना बैलेंस लूज करते हैं। एंड स्टेज थ्री, जब थर्ड पॉइंट ये है, जब आपके पैरों की बनावट और शेप इतनी ज़्यादा बिगड़ चुकी है कि अब उसकी वजह से आपकी बॉडी का संतुलन खराब हो रहा है, आपका बैलेंस खराब हो रहा है, और ये अब आपके कमर में, रीढ़ की हड्डी में और बाकी जगह पे भी तकलीफ देना शुरू कर रही है, तब हम कहते हैं कि यस, आपको नी रिप्लेसमेंट की ज़रूरत है।
डॉक्टर मनोज वाधवा, घुटने के दर्द से छुटकारा पाने के लिए हम सर्जरी तो करवा लेते हैं, लेकिन ये सर्जरी कितना सुरक्षित उपाय है?
आज के युग में ये जॉइंट रिप्लेसमेंट सर्जरी जो है, इसको best surgery of the last millennium का अवार्ड मिला है यूएस में। यानी कि अगर आप एक अच्छे हॉस्पिटल में करें जो कि सुपर क्लीन हो, जहाँ पर हाई एंड टेक्नोलॉजी अवेलेबल हो, सर्जन जिसने एक हाई वॉल्यूम ऑपरेट करा हो, डेफिनेटली उनमें एक्सपीरियंस हो, तो हम ये कहते हैं कि आपके रिजल्ट लगभग 99% से ज़्यादा होने चाहिए। अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बोलूँ तो कोई बदनसीब होना चाहिए कि पहले इतना अच्छा नहीं हो पाया।
डॉक्टर रमनीक महाजन, डॉक्टर मनोज वाधवा ने बताया कि सर्जरी सुरक्षित उपाय है। सर्जरी को करवाने के लिए बहुत ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है, अभी सर्जरी बेहद आसान हो गई है। खैर डॉक्टर रमनीक महाजन, हम आपसे जानना चाहेंगे इस सर्जरी में कितनी देर लगती है और इसे कैसे परफॉर्म किया जा सकता है?
देखिए, मैं सब पेशेंट जो मेरे से पूछते हैं और आके पूछते हैं कि सर कितना टाइम लगेगा, तो मैं ये कहता हूँ कोई गोल्ड मेडल नहीं मिलेगा अगर मैं इसको आधे घंटे में ख़त्म कर दूँ। गोल्ड मेडल उस दिन मिलेगा जब आप अपनी ज़रूरत के लिए बहुत सब काम कर रहे हैं और आप आके वापस मेरे पास आते हैं, मेरे से गले मिलते हैं, मेरे को वो टाइम ज़्यादा अच्छा लगता है। बट ऑन एन एवरेज एक बाईलैटरल जिसमें दोनों घुटनों के चेंज करने में हमें एक घंटा लगता है, पर उससे एक डेढ़ घंटा आपकी तैयारी, फिजियो, एनेस्थीसिया, तैयारी, सफाई, ये सब भी है, और बाद में भी आधा एक घंटा आपकी रिकवरी में लग जाता है, ताकि आपका पेशेंट ऑन एन एवरेज, अगर हम अटेंडेंट्स की बात करें तो रिश्तेदारों से, अटेंडेंट से कम से कम तीन से चार घंटा वो दूर रहता है बाईलैटरल नी रिप्लेसमेंट में, जिसमें एक्चुअल सर्जरी टाइम एक घंटा है।
डॉक्टर मनोज वाधवा, आप बताइए कि सर्जरी के बाद पेशेंट को कंप्लीट रिकवर होने में कितना वक्त लगता है? कब वो पूरी तरह ठीक हो सकते हैं, अपने पैरों पे चल सकते हैं, अपना काम खुद कर सकते हैं?
देखिए, ऐसा है कि जो सर्जरी है ये बहुत डिफरेंट सिस्टम से करी जाती है। जिस तरह से हम लोग करते हैं उसे कहते हैं minimally invasive surgery, that means small cut surgery.
और इसके अंदर हम पेशेंट्स को सेम डे या नेक्स्ट डे चलने के काबिल कर देते हैं। वो नेक्स्ट डे चलना शुरू हो जाते हैं और सेकंड थर्ड डे स्टिक के साथ और कुछ स्टेप्स भी लेना शुरू हो जाते हैं। तो आज की डेट में जो latest जनरेशन कॉन्सेप्ट सर्जरी है, that means navigated surgery, graphics based surgery, और उसके अंदर जो हम लोग हाई फ्लेक्शन जॉइंट्स यूज़ करते हैं, पेनलेस सर्जरी करते हैं, इसके साथ हमारी एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा फास्ट और स्मूथ हो गई हैं।
जी डॉक्टर रमनीक महाजन, आपसे हम एक और इम्पॉर्टेंट सवाल हम आपसे पूछना चाहते हैं कि सर्जरी के बाद क्या फिर से आसानी से काम किया जा सकता है? आप कुछ ऐसी हिदायतें देना चाहेंगे जिनका उन्हें ध्यान रखना चाहिए?
Anything that is possible you can do. आप जो भी चीज़ करना चाहें, चाहे किचन में जाके चाय बनाना है, एक दो चपाती बनाना है, आप रोज़ चाहे दस मिनट के लिए क्यों ना जाएं, पर कोशिश करिए कि किचन में चाहे वॉकर पकड़ के ही जाके खड़े हों, पर खड़े हों। ऑफिस जाने वाले पेशेंट, एक बार आपके स्टिचेस निकल गए तो आप ऑफिस जाने की कोशिश करिए। यस, आपको थोड़ी डिस्कम्फर्ट होगी, पर जो आप रोज़मर्रा की ज़िंदगी के काम जल्दी से जल्दी शुरू करेंगे उतना अच्छा है। तो हम किसी चीज़ से मना नहीं करते। हाँ, जो मना करते हैं कि कुछ दिनों तक रेगुलर एक्सरसाइज करनी है, आलसी नहीं बनना, बिस्तर पे नहीं बैठना, ज़रूरत की छोटी से छोटी चीज़, चाहे आपको चाय भी पीनी है तो उठ के ड्राइंग रूम में बाहर आइए, वो भी एक एक्सरसाइज है। टॉयलेट खुद उठ के जाइए, बॉटल में मत करिए। और जो भी आपको चाहिए उसके लिए खुद उठिए, खुद जाइए, किसी से मत मंगवाइए।
डॉक्टर रमनीक महाजन ने बताया, डॉक्टर रमनीक महाजन ने हिदायतें भी दी कि आपकी सर्जरी हो गई है तो आपको ध्यान देने की ज़रूरत है थोड़ा सा, और इसके बाद आप पूरी तरह ठीक हो सकती हैं। खैर डॉक्टर मनोज वाधवा, आपसे हम जानना चाहेंगे कि आप सर्जरी के बाद क्या हिदायतें देना चाहिए, किसका उन्हें ध्यान रखना चाहिए जिन लोगों ने सर्जरी करवाई है?
जिन मरीज़ों की हम सर्जरी करते हैं, जब उनकी हम काउंसलिंग करते हैं, उन्हें बताते हैं कि आप क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते हैं, उसके अंदर एक सबसे पहली चीज़ होती है, मैं को कहता हूँ कि आपकी कोई फ्रेंड है जो कि सेम एज ग्रुप की है, जिनको घुटनों की कोई समस्या नहीं है, आप सब कुछ उनकी तरह करेंगे सिवाय एक्टिवली ज़मीन पर बैठने के। तो यानी कि हम जितना भी चलना है, सीढ़ी चढ़ना, पहाड़ चढ़ना, कच्चे रास्ते पे जाना, स्विमिंग करना, माइल्ड एक्टिविटीज़ करना, सब कुछ कर सकते हैं। हम क्या नहीं करेंगे? हम ज़मीन पर पैरों के बाहर नहीं बैठेंगे, हम उकड़ू बनकर नहीं बैठेंगे, हम सड़कों पर रनिंग नहीं करेंगे। बिकॉज़ ये जो जॉइंट सर्फेसेस आप देख रहे हो, इनकी फिक्सिंग हमारी बॉडी के साथ है। अगर मान लीजिए मुझे पेंटिंग दीवार पे टांगनी है तो ये डिपेंड ये नहीं करता मेरा स्क्रू कितना अच्छा है या पेंटिंग कितनी सुंदर है, डिपेंड ये करता है कि मेरी दीवार का सपोर्ट कितना ज़्यादा है। इसी तरह से इन सब का सपोर्ट हमारी बोन के साथ है। हम ये मानते हैं कि हमारी जो इंडियन बोन्स हैं बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो हम नीचे बैठ कर उठते हैं जब तो हमारा फाइव टाइम्स बॉडी वेट इस जॉइंट से क्रॉस करता है, या हम हाई इम्पैक्ट एक्टिविटीज़ इस तरह से रनिंग करते हैं तो इनकी लाइफ का वेयर एंड टीयर बढ़ता है। तो हमारे कहते हैं कि आपकी जो सर्जरी हो रही है विद न्यू कॉन्सेप्ट से, hopefully it should last your life time.
तो डॉक्टर साहब ने बताया कि अब नी सर्जरी बेहद आसान हो गई है, इससे घबराने की ज़रूरत नहीं। आप दोनों डॉक्टर से हमारे कुछ दर्शक सवाल पूछना चाहते हैं, आइए हम अपने दर्शकों के सवालों को भी अपने शो में शामिल कर लेते हैं।
मेरी मम्मा चार साल से एक आयुर्वेदिक तेल यूज़ कर रही है। शुरू में तो काफ़ी अच्छा असर था बट अब ना वो ठीक से चल पाती है ना खड़े हो पाती है। तो इसके लिए क्या करना चाहिए?
इनके लिए डॉक्टर रमनीक महाजन आपकी क्या राय है, क्या सलाह है आपकी?
कुछ तेल में काउंटर इरिटेंट है, वो भी हमारे फ़ायदे के लिए है, बट धीरे धीरे हमारी वो arthritis और बढ़ती जा रही है। तो जितनी हमारी वो arthritis बढ़ती जाएगी उतना ही हमारा जो पेन सहने की शक्ति है वो और कम होती जाएगी। तो जो हमारा पेन फ्री इंटरवल बोलते हैं कि दो पेन के अटैक के बीच में अच्छा समय, वो पेन फ्री इंटरवल कम होता जाएगा। तो वही तेल जो पहले हमें फ़ायदा दे रहा था अब हमें लगेगा कि उतना फ़ायदा नहीं दे रहा, बट इसका कारण वो तेल नहीं है, वो तेल से रेजिस्टेंस नहीं है, उसका ये है कि आपकी arthritis इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि अब वो इससे भी नहीं फ़ायदा मिलेगा, अब आपको शायद कुछ और चीज़ ढूंढनी पड़ेगी।
सर, मेरा सात साल पहले एक्सीडेंट हुआ था, जिसकी वजह से मेरा घुटना डिसलोकेट हो गया है। कई बार मेरे को पेन होता है और सर्दियों में तो ख़ास तौर से। क्या मुझे इससे arthritis होने की कोई संभावना है? अगर है तो इसके लिए मेरे को क्या सावधानी बरतनी चाहिए?
डॉक्टर मनोज वाधवा, इनके सवाल का जवाब हम आपसे लेंगे, तो आप क्या कहेंगे इन्हें, क्या सलाह देंगे इन्हें आप?
बहुत अच्छा सवाल है। इसे हम कहते हैं पोस्ट ट्रॉमेटिक arthritis, यानी कि जो सात साल पहले घुटना निकला, उसके ऊपर के कार्टिलेज डैमेज हुआ, उसमें इंजरी हुई, फ्रैक्चर हुआ, उसकी वजह से हमारी जो कोटिंग है, जो लाइनिंग है, वो डैमेज हो जाती है। उस समय हम उसको रिपेयर कर लेते हैं, लेकिन बढ़ते समय के साथ उसका वेयर एंड टीयर बढ़ जाता है। सो, ये जो हमारे मरीज़ हैं, डेफिनेटली इनको arthritis आने की संभावना काफ़ी ज़्यादा है। इनको एक अच्छे फिजियोथेरेपिस्ट या अच्छे सर्जन से मिलना है जो कि इनको घुटने के आसपास के मसल्स को स्ट्रेंथन अप करने के लिए एक्सरसाइज बताएंगे। इसके अलावा अगर इनका सरफेस डैमेज हो रहा है, जो कि हम एक्सरेज पे और क्लिनिकल एग्जामिनेशन पे देख सकते हैं, तो उस केस में हमें न्यूट्रास्यूटिकल्स यानी कि जॉइंट के कार्टिलेज को बचाने वाली मेडिसिन का इस्तेमाल करना है। और अगर जॉइंट डैमेज हो रहा है तो हमें पैरों के बाहर बैठना और आलती पालती मारना, ये सब एक्टिविटीज़ को रेफ्रेन करना पड़ेगा।
आप दोनों डॉक्टर्स ने arthritis और नी रिप्लेसमेंट से जुड़ी कई अहम जानकारियां दी, इसके इलाज से जुड़े कई भ्रम भी दूर किए। आप दोनों ही डॉक्टर्स का हमारे शो का हिस्सा बनने के लिए बेहद शुक्रिया।
शुक्रिया।
उम्मीद करते हैं हमारे दर्शकों को जोड़ों के दर्द की समस्या से जुड़े कई अहम सवालों के जवाब मिले होंगे। हमारी कोशिश भी यही है कि हमारे शो में आए एक्सपर्ट डॉक्टर्स की सलाह से आप अपनी बीमारियों से आसानी से छुटकारा पा सकें। इस एपिसोड में फिलहाल इतना ही, लेकिन अगले एपिसोड में arthritis से जुड़े दूसरे पहलुओं पर भी हम चर्चा करेंगे।